तो दोस्तों, आज की जो नाश्ते की रेसिपी गारंटी के साथ कह रही हूँ, इससे पहले आपने ट्राई नहीं किया होगा और इसे बनाना बहुत आसान है। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं पूनम, स्वागत है Didi Ki Recipe में। तो वीडियो पे पूरा कंटिन्यू बने रहिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो वीडियो पूरा वॉच करिए तो स्टेप बाय स्टेप आपको समझ में आएगा इसे कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप यहाँ पे बेसन लिया है। तो इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच अजवाइन, इस तरह हथेलियों पे क्रश करते हुए। तो बेसन के साथ अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक हम स्वाद अनुसार ही डालेंगे और आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, कोई भी गरम मसाला डाल सकते हैं। और आधा चम्मच हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और इसे डालने के बाद हम थोड़ी सी इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। और इसमें डालने के बाद अब मैंने लिया है चावल का आटा, नहीं था तो मैंने यहाँ चावल पीस के रखा हुआ था, दो चम्मच उससे डाल देंगे। इससे नाश्ता हमारा कुरकुरा बनेगा। क्या है, बेसन अगर अकेला रहेगा तो वो थोड़ा गले में अटकने लगता है, इसलिए चावल का आटा या चावल का इस तरह घोल भी हम डाल सकते हैं। इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा हम धनिया या कसूरी मेथी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका घोल बनाएंगे। याद रहे कि घोल हमें थिक बनाना है, इसका घोल यहाँ पे पतला नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे फेंटेंगे। और यहाँ पे मैंने ईनो या सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है। तो दोस्तों, तो भी हमारा नाश्ता बहुत ही यहाँ पे फ्लफी, यहाँ पे मुलायम सा तैयार होगा और अटकेगा बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे घोल हमारा रेडी हो गया है। तो हम इसे ढक कर रख देते हैं, पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे। आप देख सकते हैं कैसे इसकी रिबन बनने लगी, बिल्कुल ऐसे ही चाहिए। और चम्मच को जब भी हम पटके तो बिल्कुल इस तरह से इस पर स्ट्रक्चर आना चाहिए। तो अब क्या करना है, यहाँ पे मैंने पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। तो पानी में जैसे उबाल आने वाला हो उस तभी हमें इस तरह से ये छन्नी ले लेना है पूरी छानने वाली, और इस पे हम थोड़ा थोड़ा सा इस पे बैटर डालेंगे। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छी सी डिज़ाइन जैसे हमारा नाश्ता तैयार होगा। आप चाहे तो इसकी पकौड़ियाँ भी इसके अंदर छोटी छोटी सी डाल सकते हैं, लेकिन इससे हमारा काम थोड़ा आसान हो जाएगा। तो इससे भी जब हम बनाएंगे ना तो डिज़ाइन सी थोड़ी आने लगेगी, तो वो थोड़ा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हम इसे दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं, पानी के अंदर पकने देंगे हाई फ्लेम पे, और इसे तुरंत ही हमें नहीं चलाना है। और इसे देखिए पकने लगा है, तो बिल्कुल दो मिनट के लिए पकाएंगे हम, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। इस तरह से ये देखो तैयार हो जाएगा। तो दो मिनट के बाद हम इसे गैस को बंद कर देंगे और इसे हम छान लेते हैं। यहाँ पे ये रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैंने इसे छन्नी पे ही छान लिया, मेरे पास स्ट्रेनर नहीं था, तो इससे भी ये अच्छे से छन जाता है। तो इसे रख देते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। अब हम इसके तड़के की तैयारी करते हैं।
कढ़ाई में फ्रेंड्स मैंने एक चम्मच तेल लिया है और इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों यानी कि राई, और फिर इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद वाले तिल, बहुत ही अच्छा लगता है। और मैंने यहाँ पे हरे वाले प्याज और नॉर्मल प्याज एक एक कप लिए थे, इसे डाल देना है। लच्छेदार हमें प्याज काटना, इसमें प्याज बहुत अच्छा लगता है और इस सरसों का तड़का और प्याज का तड़का इस नाश्ते को बहुत ही टेस्टी बनाता है। तो आप इसी तरह इसे प्याज को काटें और सरसों को सरसों को मतलब भूले नहीं डालना, इससे ही नाश्ता हमारा बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो हमें प्याज को भून लेना एकदम सुनहरा होने तक। तो बिल्कुल एक से डेढ़ मिनट लगता है प्याज को भुनने भुनने में। तो यहाँ प्याज हमारी भुन गई तो हमारा जो नाश्ता है बेसन वाला हम इसमें ऐड कर देंगे। और स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक हम और डालेंगे और थोड़ी सी हमने यहाँ पे धनिया डाली है और हरे वाले प्याज के पत्ते थे तो मैंने उससे भी डाल दिया। ये ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो मिक्स करते समय हम इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और पका लेते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं मैंने मसाले का इस्तेमाल नहीं किया है, बहुत ही हेल्दी नाश्ता मैंने यहाँ पे बनाया है दोस्तों। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए दोस्तों मैं इसे फटाफट सर्व कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमारा हेल्दी सा नाश्ता तैयार हो गया। आपने Khandwi dhokla बहुत सारे ट्राई किए होंगे, आ, आप इसे एक बार इस तरीके से भी ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये नया नाश्ता आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। और इस वाली वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना ना भूले। Bye bye, thanks for watching.